Hello, good morning friends, Radhe Radhe. तो फ्रेंड्स चलिए मेरे किचन में आज मैंने क्या बनाया उसको आपके साथ बताती हूँ। जी हाँ दोस्तों, देखने में लग रहा है ना गजब, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो मैंने इसे बनाया था, मैं सोचा चलो आपके साथ इसके साथ आपके साथ इसे शेयर करती हूँ। तो चलो मेरे किचन की तरफ और इसका फुल प्रोसेस देखते हैं। तो ये डिश को बनाने के लिए हमने ले लिया है एक कटोरी soyachunks. जी हाँ दोस्तों, और ये छोटी वाली है, एक प्याज, एक शिमला मिर्ची, अदरक लहसुन और ये कुछ मसाले हैं। ये कॉर्नफ्लोर है। इधर हमने गैस पर डाल दिया है पानी, पानी हो गया है गर्म, फिर उसमें मैंने डाल दिया ये soyachunks. जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुआ था, आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा। ज़्यादा इसको पानी में डाल देर तक छोड़ना नहीं ना तो ये सॉफ्ट बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसे ज़रा देर रखने के बाद फिर ठंडे पानी में डाल के बढ़िया से निचोड़ के निकाल ली थी मैंने। उसके बाद मैंने इसमें डाल दी, मैंने इसे एक बोल कटोरी में डाल के और इसमें जो मसाले यूज कर रहे हैं ना उसे मैं डालूँगी। तो ये गया कॉर्नफ्लोर, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर गया। उसके बाद अदरक लहसुन जो बारीक कट करके रखी थी उसको मैंने डाल दिया है। और एक से दो चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है चावल का आटा। जी हाँ दोस्तों, जब तक मैं मसाला बना रही हूँ ना, अगर आपने मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया डिश बन के तैयार हुआ था, एक भी स्टेप मिस किया तो समझो आपका ये जो recipe है ना मेरे जैसा नहीं बन पाएगा। तो मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा फूड कलर, स्वादानुसार हल्का नमक, फिर मैंने इसमें डाल दिया है लाल मिर्ची का पाउडर और इसमें मैंने डाला है ज़रा सा food colour, red food colour. जी हाँ दोस्तों, जब चाइनीज़ डिश बना रहे हो तो हल्का लाल तो होना चाहिए ना, इसलिए मैंने इसमें ज़रा सा फूड कलर डाला है, ज़्यादा नहीं डाली हूँ। और इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लूँगी। और हाँ, वो जो मसाला मैंने दिखाया था ना आपको, वो जो नॉर्मल चाइनीज़ डिश में पड़ता है वही मसाला था। ऊपर से डाल दी मैंने इसमें दो चम्मच दही। बहुत ही इजी तरीका है, ज़्यादा ताम झाम भी नहीं है इसमें और खाने में तो पूछो मत। अच्छी तरह से मिला लेने के बाद इधर मैंने डाल दिया है गैस पर कढ़ाई। कढ़ाई में डाली हूँ तेल, रिफाइंड ऑयल डाली हूँ मैंने इसमें। और जब तक तेल गर्म हो रहा है मैंने प्याज को रफली चॉप या यूँ कहें मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ। और ये शिमला, एक शिमला मिर्च है ना, उसे भी मोटे मोटे टुकड़ों में ही काटना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। पता ही है चाइनीज़ डिश में थोड़ा कच्चा और मोटा ही चलता है सब्जी का कटिंग। और ये मैंने हरी मिर्ची को भी बारीक कट कर ली हूँ।
और इधर हो गया तब तक मेरा कढ़ाई गरम। और जी हाँ दोस्तों, जब चाइनीज़ डिश बना है तो ज़रा सा पत्ता गोभी तो चलेगा ना, इसलिए मैंने ज़रा सा नाम मात्र का पत्ता गोभी इसमें ऐड किया है। मेरी तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, यकीन मानिए बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था। इधर मैंने तेल में डाल दिया है ये soyachunks. देखिए कलर लग रहा है ना ज़बरदस्त, बिल्कुल चाइनीज़ मार्केट जैसा। और गैस का फ्लेम तेज़ ही रखना, चूँकि चाइनीज़ डिश थोड़ा तेज़ आंच पे ही पकती है, कुरकुरे कड़क बनती है। और soyachunks तो ऑलरेडी पहले से ही पानी में सॉफ्ट हो रखा है, इसलिए इसे ज़्यादा पकाना नहीं, इसलिए गैस का फ्लेम तेज़ में रख के ही इसे कुरकुरी निकाल लेना है। वाह, सुपर। अपने हाथों के सहायता से अलग अलग एक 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 बरी को डालिए गरम तेल में और एक तरफ पक जाए फिर उसे पलट दीजिए दूसरी तरफ। बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो गया था दोस्तों। एक बार जितना कढ़ाई में है डालिए आराम से। ये देखिए मेरा soyachunks रेडी हो गया ना बिल्कुल। इसे आप यू ऐसे भी खा सकते हैं स्नैक्स में, लेकिन मैं तो ऐसे नहीं खाने दूंगी ना, मुझे तो बनानी है इसकी chili सोया। जी हाँ, तेल मेरा गर्म है, फिर मैंने उसमें डाल दिया बारीक कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्ची और अदरक। हाँ दोस्तों, चाइनीज़ डिश में लहसुन की मात्रा थोड़ा ज़्यादा जाती है, इसलिए थोड़ा ध्यान रखिएगा, लहसुन थोड़ा ज़्यादा ही देने का। हल्का ये हल्का जल गया, फिर मैंने इसमें कट कट किया हुआ प्याज को डाली हूँ। यही तो खासियत है ना इस वाले recipe में, ज़्यादा सब्जी को पकाने की झंझट है नहीं, इसलिए जल्दी बन के रेडी हो जाता है। प्याज हल्का या यूँ कहे हल्का गुलाबी हो, फिर मैंने इसमें डाल दिया है शिमला मिर्च। थोड़ा सा शिमला मिर्च को मैं पका लूँगी, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है कच्चा कच्चा शिमला मिर्च, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा टाइम दिया था शिमला मिर्च को पकने में। शिमला मिर्च हल्का पक गया, फिर मैंने इसमें डाल दिया है धनिया की पत्ती, नहीं नहीं सॉरी सॉरी कैबेज। इसे अच्छी तरह चला लेने के बाद मुश्किल से दो से तीन मिनट मैंने इसे चलाया था, ढक के पकने के लिए छोड़ दी थी। उसके बाद में इसमें जो मेन मसाला है ना, chili सॉस, ये गया रेड chili सॉस, ये गया सोया सॉस।
और ये गया ग्रीन chili सॉस। जी हाँ दोस्तों, इस चाइनीज़ डिश की यही तीन तो जान है, soya chili, ग्रीन chili. उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है मिर्ची का पाउडर और ज़रा सा फूड कलर, कलर आने के लिए मिर्ची के पाउडर मैंने थोड़ा ज़्यादा ही डाला, चूँकि जब थोड़ा सा तीखा ही अच्छा लगता है चाइनीज़ आइटम। ऊपर से गया टोमेटो सॉस ढेर सारा, वो थोड़ा मिर्ची ज़्यादा है ना, उसको कट करने के लिए मीठा सॉस भी मैंने इसमें डाला है, जिससे ज़्यादा तीखा ना बने सब्जी मेरा। वाह, देखने में कितना मस्त कलर लग रहा है ना, ज़बरदस्त है। इधर मैंने प्लेट में डाल दिया है आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर, उसमें मैंने मिला दिया है ज़रा सा पानी। और इसे मैंने डाल दिया है ग्रेवी में। इससे ये डालने से होता है ना, ग्रेवी में थिकनेस बनी रहती है, बिल्कुल आपको मस्त वाली ग्रेवी मिलेगी इससे। मसाले भुन गए हैं, उसके बाद मैंने ये सारे जो न्यू, न्यूट्रेला को फ्राई करके रखा था ना, उसको मैंने डाल दिया है। शाम के स्नैक्स में बनाइए, रात की सब्जी के रूप में यूज कीजिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। पूरी पराठा रोटी किसी भी चीज़ के साथ खाइए और एंजॉय कीजिए आप इस मेरी डिश को। और हाँ, पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर भी कीजिएगा। मैंने ऊपर से ज़रा सा और केचप डाला है, फिर बाद में मैंने स्वादानुसार नमक ऐड की हूँ। नमक अपने ध्यान से रखना, चूँकि मैंने इससे पहले भी सोयाबीन में डाली थी। और ये मेरा झटपट से बन के तैयार हो चुका है chili सोया। जी हाँ दोस्तों, लग रहा है ना गजब। फिर मैं मिलूँगी एक नई recipe में, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप इसे बनाइए, इंजॉय कीजिए। देखो ये मैंने सर्व करके आपको दिखानी है, ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है ना। शाम के स्नैक्स में लीजिए या रात के खाने में, आपकी मर्जी है। तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी। वाह, लग रहा है ना ज़बरदस्त। घर पे बनाइए, इंजॉय कीजिए और मेरे वीडियो को देखते रहिए। धनिया की पत्ती ऐड कीजिए ऊपर से।